यह मुँह में घुल जाने वाली मिठाई बनाने की तैयारी करते हैं और सिर्फ तीन चीज़ों से ये बनकर तैयार हो सकती है। तो फ्रेंड्स, मेरे youtube चैनल में आपका स्वागत है। इस तरह से एक कटोरी, कोई एक कटोरी मेजरमेंट के लिए ले सकते हैं। तो इस कटोरी से मैंने एक कटोरी सूजी ली है और इसी कटोरी से हमें चीनी लेना है, आधी कटोरी। फ्रेंड्स, यह मिठाई बहुत ही आसान और बहुत टेस्टी है, बिना तेल और बिना कोई नुकसानदायक नहीं है। इसमें चीनी मिला लेनी है। जितनी सूजी एक कटोरी ली, लिया था ना, उससे आधा चीनी, और इसको हम इस तरह से पीस लेंगे। इसमें कि चीनी पूरी अच्छे से पीस जाएगी और कुछ-कुछ जो सूजी है वो भी पीस जाएगी। तो चलिए कोई एक बर्तन में इसे निकाल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से पीस लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से ये पीस चुकी है, देख सकते हैं बिल्कुल बारीकी पीस चुकी है। तो इसे हम डाल लेते हैं कोई दूसरे बर्तन में। इसको हमें अभी घोल बनाना है। तो जितना मैंने इसी कटोरी से सूजी ली थी और इससे आधी कटोरी चीनी ली थी और एक कटोरी मैंने इसमें दूध लिया है। तो थोड़ी थोड़ी कर कर दूध हमें इसमें मिलाना है, थोड़े थोड़े कर कर ही मिलाना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें, क्योंकि सूजी गुठलियाँ भी पड़ सकती हैं इसमें। बिल्कुल ऐसे ही करना है और अच्छे से ये मिक्स हो जाए। दूध जितना बच रहा है उसे साइड में तब तक के लिए रख देना है, ताकि ये अभी हमारी सूजी फूलेगी तो इसमें और भी दूध हमें डालना पड़ेगा। तो देखिए मैंने इसको ढक कर रखा था और ये फूल चुकी है और थोड़ी गाढ़ी लग रही थी तो इसमें दूध मुझे डालना पड़ेगा। तो देखिए कितने अच्छे से घोल ये रेडी हो चुकी है, ना मोटा है ना पतला है, बिल्कुल ऐसी ही इसकी कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए। और थोड़ा सा दूध बच गया था तो उसको मैंने रख दिया है। तो इस तरह से कोई ये इतना सा दूध बच गया था तो इसको मैंने रख दिया है। तो हमारी सूजी फूल रही है, तब तक के लिए चलिए हम लोग सीरा बना लेते हैं। तो सीरा बनाने के लिए हमें उसी कटोरी से आधी कटोरी चीनी लेनी है। जितनी चीनी लेनी है उतनी ही हमें पानी भी लेनी है। इसका सीरा नहीं बनाना है कोई तार वार वाला।
तो देख सकते हैं जितनी मैंने चीनी ली थी ना, उतनी ही पानी है। तो इसको हम लोग थोड़ा सा गरम कर लेते हैं, खौला लेते हैं ताकि ये इसकी चाशनी बन जाए। चीनी को पूरा इसमें घुल जाने देना है। तो हमारी चीनी भी घुल चुकी है। तो देख सकते हैं कितनी अच्छे से ये बन चुकी है। तो इसे भी हम लोग उतार कर रख देते हैं साइड। और ऐसी फिर कोई एक कढ़ाई लेनी है। तो कढ़ाई मैंने रख दी थी, ये गर्म हो चुकी थी, तो इसी में मैंने थोड़े से नमक डाली हूँ। और इस तरह से कोई बर्तन तब तक हम लोग तेल लगाकर, तेल या घी लगाकर इसको रख देना है। उसमें मैंने थोड़ा सा आटा छिड़क लिया था ताकि चिपके नहीं। तो ये देखिए कितने अच्छे से ये हमारी गोल बनकर रेडी हो चुकी है, कितनी ठीक लग रही है ना। तो इसी में हम लोग निकाल लेते हैं। पूरी अच्छे से निकाल कर इसको इस तरह से थोड़ा सा ठपठपा देते हैं ताकि बराबर हो जाए। और ये कढ़ाई में जो मैंने रखी थी नमक ना, वो गर्म हो चुकी है। इस तरह से कोई बर्तन लगा लेना है, या तो दूध रखने वाला जो स्टैंड होता है ना, उसे भी लगा सकते हैं। और इसमें इस तरह से रख देने हैं और इस पर लगा देते हैं ढक्कन। तो कम से कम तीस मिनट लग जाएंगे हमें, आंच को कम ही रखना है। तीस मिनट के बाद हम लोग चेक करते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितने अच्छे से हमारी ये सूजी की मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। एक बार चेक लग, चेक कर लेते हैं ताकि चिपक तो नहीं रही है। तो देखिए नहीं चिपक रही है, इसका मतलब ये हमारी मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। कम से कम तीस मिनट तो लगेंगे ही लगेंगे। अगर आंच थोड़ा तेज़ रहेगा तो पंद्रह मिनट लग सकते हैं। तो इस तरह से चाकू के माध्यम से इसके अगल बगल का जो है इसको इस तरह से कर लेना है और इस तरह से प्लेट रख कर और इसको इस तरह से थोड़ा थोड़ा ठपठपा देंगे तो ये ईजिली निकल जाएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी आसान तरीके से हमारी मिठाई निकल चुकी है। तो अब हम इसको कोई भी डिज़ाइन की कटिंग करेंगे। तो मैं इसको चौकोर शेप देना चाहूँगी।
तो इस तरह से काट लेना है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये बहुत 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 टेस्टी मिठाई है और बहुत आसान तरीके से सिर्फ तीन चीज़ों से बनकर ये तैयार होती है। जब मिठाई खाने का मन हो तो आप लोग ज़रूर इसे बनाइए और ट्राई कीजिए। आसान तरीके से बनने वाली, न तेल ना घी की ज़रूरत, बिल्कुल आसान तरीके से ये बनेगी और कोई नुकसान भी इसमें नहीं है। तो इस तरह से पूरे को काट कर हम लोग निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से मैंने इसको काट कर निकाल लिया है। देख सकते हैं कितनी परफेक्ट हमारी मिठाई बनकर रेडी हो चुकी है। इसमें आप चाहें तो नारियल का बुरादा भी डाल सकते हैं और मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं, इससे और स्वाद इसका अच्छा लगेगा। तो देखिए हमारी मिठाई बनकर कितने अच्छे से परफेक्ट रेडी हो चुकी है, देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए, जो मैंने सीरा बनाई थी ना, उस सीरे को इस पर हमें गिराना है। अच्छे से पूरे को सीरे को इसमें पूरा मिला लेना है ताकि हमारी ये जो मिठाई है ना और रसीली बनकर तैयार हो जाए। तो इस तरह से पूरी रस को, सीरे को गिरा देंगे ताकि हमारी मिठाई और रसीली बनकर रेडी हो जाए। और हाँ फ्रेंड्स, आप लोग को और कौन रेसिपी चाहिए कमेंट में ज़रूर बताइएगा, वो रेसिपी मैं ज़रूर लेकर आऊँगी। तो देखिए हमारी मिठाई कितनी रसीली और मज़ेदार बनकर रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स। सिर्फ तीन चीज़ों से, वो भी हेल्दी मिठाई। एक बार ज़रूर घर पर ट्राई कीजिए और आसान तरीके से। इसमें ना झंझट है, ना मेहनत है और ना ज़्यादा सामान है और हेल्दी तो हेल्दी है ही। तो देखिए मैं इसको काट कर भी दिखा देती हूँ। तो है ना टेस्टी मिठाई। और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि और कौन रेसिपी आपको चाहिए, मैं वो रेसिपी ज़रूर लेकर आऊँगी। तो please like, share and subscribe. Thanks for watching. Bye bye friends, अपना ख्याल रखिए और मेरे चैनल का भी।